कभी भी भोजपूरी के पावर अश्टार पवन सिंग को मिल सकता है बीजेपी से दुबारा टिकट जिहां और वही से वही काराकट छेतर से बीजेपी के तरफ से पवन सिंग को टिकट दिया जा सकता है और उपेंद्र कुसवाहा को हो सकता है वाई कट जिहां तो नमस्कार प्रणाम मैं रवी शंकर सिंग और आप देख रहे हैं रवी शंकर ब्लॉग अकेले मैदान में निर्दलिये उतर चुके हैं जिहां ना तो कोई पार्टी है ना ही किसी का सपोर्ट है अगर सपोर्ट है तो सिर्फ और सिर्फ जनता का उनके माता पिता का उनके ओडियंस का और भगवान का तो जब जिसके पास इतना सब कुछ सपोर्ट है उसके पास जिस तरीके से पवन सिंग का लहर चर रहा है, पुरा कारा कट पवन मैं हो चुका है, बिरोधियों के पसीने छुट गए, दिगज दिगज नेता भी है, वो पवन सिंग के तुलने में बहुत कम आ चुके हैं, जी हाँ, पवन सिंग अकेला एक ऐसा चेहरा है, जो इंटरनेशनल ल पहली बार नाम सुने थे, कारा कट का, वो कारा कट अज इंटरनेशनल लेवल पे सर्च होने लगा है, क्योंकि वहाँ पवन सिंग का नाम जुड़ा हुआ है, तो भुजपूरी के पावर स्टार पवन सिंग जब निर्दलिये फैसला ले चुके, कि अब हमें निर्दलिये कारा कट से चुनाब लड़ना है, तो काफी लोग शुरुवाती में तो बैठाने का बहुत ज़्यादा कोर्सिस कियें, और अभी भी कोर्सिस कर रहे थे पवन सिंग को बैठाने के लिए, लेकिन पवन सिंग पवन सिंग है, वो न तो बैठने वाले हैं, ना पीछे हटने वाले हैं, वो सिर्फ और सिर्फ लड़ने वाले हैं, और लड़कर विजय होने वाले हैं, तो जैसा कि मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं, कि भोजपूरी के एक ऐसे नेता हैं, ऐसे सिंगर थे, और अब वो नेता बनने जा रहे हैं, सिंगर अभी भी हैं, एक्टर है पवन सिंग उनकी चर्चा से समझिये तो पीम तक ये बात पहुँच गई कि भाई ये बिहार में एक सीट है कारा कट जहां से भोजपूरी के पावर अश्टार पवन सिंग लड़ रहे हैं और वो किसी को बनने नहीं देंगे वो निर्दलिये जीत जाएंगे और इस बार एक एतिहासिक जीत बनेगा पवन सिंग के लिए और वहां के जितने भी कारा कट के जनता हैं वो सभी लोग पवन सिंग के सपोर्ट में हैं खवर सुत्रों के अनुसार ये पता चल रहा है ऐसा निकल कर सामने आया है कि दिल्ली में इसकी बैठक हुई है और बीजेपी के टीम से बीजेपी के कारिकरता है जो सिनियर कारिकरता है उन लोगों ने ये हैसला लिया है कि पवन सिंग को कारा कट लोग सभा छेतर से उपेंद्र कुसवाहा जी को रैली ना तो उनकी कोई रैली हो रही है ना उनका कोई परचार हो रहा है क्यूंकि लोग जा ही नहीं रहे हैं उनके रैली में ना कोई उनके परचार में जा रहे हैं बस दो चार अगल बगल के लोग हैं उनके साथ में जो रहते हैं वो बस दो चार लोग हैं जो उपेंद्र कुसवाहा को सपोर्ट कर रहे हैं तो इस वार उपेंद्र कुसवाहा को जवरदस्त हार का सामना करना पड़ेगा इस बात की जिस तरीके से काराकाट के लोगों का प्यार पवन सिंग के साथ दिख रहा है तो इस चीज से सावित होता है कि इस व के लिए वो लड़ेंगे वो काराकट के छेत्र के लिए लड़ेंगे और काराकट का बेटा बनकर वो गए हैं क्योंकि उनकी मा आसिरवाद दिये हैं कि आज से हम अपना बेटा काराकट को सौप रही हूँ तो कहीं न कहीं पवन सिंग का लहर देखकर बीजेपी भी मजबूर हो गया है जी हाँ बीजेपी पार्टी भी मजबूर हो गया है बापस टिकट देने पर अब इसमें क्या हो सकता है वो दो दिन में आप लोगों को पता चल जाएगा ये कनफर्म ना तो किसी बीजेपी के एजेंट से मुझे पता चला है और ना ही पवन सिंग के द्वारा डियरेक्ट पता चला है ये सुत्रों के अनुसार पता चल रहा है कि दो दिन के अंदर ऐसा कुछ होने वाला है जो बहुत बड़ा धमाका कहिए तो हो सकता है जी हाँ औ और अपना चुनाब चीन लेकर पवन सिंग मैदान में आ जाएंगे तो फिर कोई उपाई नहीं है बीजेपी को भी कोई उपाई नहीं चलने वाला है और पवन सिंग जीत की माला जरूर पहर लेंगे और पूरा काराकट पवन मैं हो चुका है आप वीडियो में सोशल मीड किया के जरिये आप लोग देख सकते हैं कि किस तरीके से पवन सिंग के सपोर्ट में काराकट की माताएं बहने बुजूर्गे और दोस्त मतलब जो नौजवान हैं खासकर के नौजवान लोग इस तरीके से पवन सिंग के साथ खड़े हैं इतनी तबती धूप में इतनी गर पूरी तरीके से और सबके आवाजों में यही एक निकलती है, सबकी आवाज यही एक निकलती है कि इस वार ऐसे नेता चुनना है, ऐसा जो घर का बेटा हो और ये कारा कट के लिए सोचे, क्यूंकि पिछले से जो भी सांसत बनते आये हैं इधर दो-तीन साल से, वो सिर्फ आपना सोचते हैं ना कि कारा कट को तो पवन सिंग पर इस वार लोगों का बहुत जादा भरोसा है और पवन सिंग का ये जोस और पवन सिंग के प्रती लोगों का प्रेम देखकर बीजेपी का नईया डगमगाने के खगार पर है और वहां से उपेंद्र कुसवाहा को तो मु नहीं बता सकते हैं बहुत कम बहुत कम भोट आने वाला है अगर वो लड़ते हैं तो और अगर पवन सिंग को टिकट मिल जाता है तो पवन सिंग के पास एक तो निर्दलिये का पावर था जनता का पावर था और अगर पवन सिंग को बीजेपी से टिकट मिल जाता है वही क अगला चुनाब होगा तो जैसे कहिए वैसे पवन सिंग मतलब एक तरफा जीत पवन सिंग की हो जाएगी जिस तरीके से इस वार दिख रही है कि पूरा कारा कट पवन में हो चुका है तो ये बाते में मुद्दा यही था कि हो सकता है दो दिन के अंदर पवन सिंग को बीजे आपका क्या विचार है कि पवन सिंग को बीजे पी में जुड़ना चाहिए या निर्दलिये ही लड़ना चाहिए बट एक बात सोच लिजिएगा कि पवन सिंग अगर निर्दलिये जीतते हैं तो एक निर्दलिये परतियासी कहे जाएंगे और अगर बीजे पी से जुड़ हो जाता है तो आप अपना opinion अपना राय विचार सोच समझ के comment कीजिएगा और अगर ऐसा हो जाता है तो मुझे तो लगता है कि ऐसा हो जाए तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि पवन सिंग तो के पास एक power है यह और यह double power आ जाएगा जिहां तो यह सुत्रों के अनुसार पता चला है ना तो बीजेपी के टीम से मुझे कोई ख़बर मिली है लेकिन यह चीज सत्य भी हो सकता है जिहां चर्चा हो रही है क्योंकि पवन सिंग को गिराने के लिए चार चार पांच पांच जो अस्टार आने की आप लोग वीडियो में सुन रहे हैं तो आखिर क्यों क्योंकि पवन सिंग कैसे भी हार जाए लेकिन पवन सिंग का जो देखकर जो आने वाले भी है ना आप अपना ओपिनियन जरूर से जरूर दीजेगा आज के वीडियो में बस इतना हैं मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत